देश के पास राजों में विधानसपा चुनाव हो रहे हैं जिसमें मिजोरम, राजिस्थान, चत्तिसगर, तेलंगाना और मद्धिप्रदेश स्वामिल है इन में से मिजोरम में एक ही चरण में मत्यदान होना था जो 7 नवंबर को हो चुका है वहीं चत्तिसगर में दो चरणों में चुनाव होना है जिसमें से एक चरण का मत्यदान 7 नवंबर को हो चुका है और दूसरे चरण का मत्यदान 17 नवंबर को होगा वहीं बाकी राजों में मतिदान अलग-अलग तारीखों पर होने हैं जैसे मध्यप्रदेश में 17 नमबर, राजिस्थान में 25 नमबर, तेलंगारा में 30 नमबर को वोट डाले जाएंगे और इन सभी के नतीजे 3 दिसंबर को आएंगे 2024 के लोगसभा चुनाव से पहले हो रहे इस विधान सभा चुनाव को लोगसभा का सेमी फाइनल बाना जा रहा है इसलिए सभी दिगज अपनी पूरी ताकत जोग रहे हैं इस बीच पियम मोदी MP के सतना और चतरपुर के दोरे पर हैं तो वहीं प्रियंका गांधी चित्रकू के दोरे पर हैं जा उन्होंने कॉंग्रिस प्रित्याशी निलांशु चतरवेदी के पक्ष में जन सभा की और बीजेपी और पीयम मोदी पर जम करने शाना साधा तो वहीं दूसरी तरफ सतना में पहुंचे पीयम मोदी ने भी कॉंग्रिस को आड़े हतो लिया आज पूरे विश्व में भारत का डंका बज रहा है यह आपकी एक वोट ने ऐसा कमाल किया है कि देश के दुश्मनों के हौसले पस्त है इस बार भी MP ये चुनाओं में आपका हर वोट त्री शक्ति की ताकत से भरा हुआ है 30 शक्ति का सामर्त आपके वोट में है आपका एक वोट यहां फिर से भाजपा की सरकार बनाने जा रहा है आपका वही वोट दिल्ली में मोदी को मजबूत करेगा और आपका वही वोट ब्रश्टाचारी कॉंग्रेस को MP की सरकार से सो कुछ दुर्ट ले जाएगा यानि एक वोट तीन कमाल साथ्यों मैंने अपने राजनिती जीवन में बहुत से चुनाव देखे हैं और बर्शो तक्तों मैं चुनाव लड़ाता रहा मैं कभी लड़ा नहीं लेकिन बाद में लड़ने की नौ बता गई लेकिन इस बार मतप्रदेश का चुनाव बड़ा ही दिल्चस्प है और मैं देख रहा हूं इस बार मतप्रदेश का भईविश मेरी माताय बहने ताय कर रहे वादी है मतधान में अभी इतने दिन बच्छे हैं है लेकिन उससे पहले ही कॉंग्रेस का जूट का गुबारा पंक्रल हो गया फूट गया है यह को और आपने देखा है ना जब गुबारे की हमा देजी से निकलती है तो वो कैसे लड़ खड़ाता है, सोर मचाता हुआ इदर उदर जाता है, वैसे ही हारते हुए कॉंग्रेस के नेता, इदर उदर भागते हुए, अब सिर्फ शोर ही शोर मचा रहे है, कॉंग्रेस के पास MPK विकास का कोई रोड मैप नहीं, और इसलिए कॉंग्रेस के ठके हारे चहरों में, यहां के युवाओं को कोई भविश्य नहीं दिखता है, इसलिए MP को भाजपापर भरोसा है, MP को मोदी की गारंटी पर भरोसा है, और यह भरोसा इसलिए है, कि हर देश्वासी जानता है, कि मोदी की गारंटी यानि, हर गारंटी पूरी होने की गारंटी, मेरे परिवार जनों, आज कल मैं जहां भी जाता हूँ, वहां अयोध्या में बन रहे, प्रभुराम के भव्य मंदिर की चर्चा चलती है, पूरे देश में खुशी की लहर है, सवभाग्य से भरे, इस पावन कालखन में, मेरे मन में एक बात बार बार आती है, मैं खर्ष्वयम सोथता रहता हूँ, और जो बड़ों से सुना हुआ है, वो बात हर पल मेरे कान में गुंती रहती है, मेरे मन को अंदोलित करती रहती है, और मुझे तेज गती से दोड़ने की प्रेणा देती है, और बार बार मैं उसका स्मरन करता हूँ, जहां कहा गया है, राम काज किने बिनू, मोही कहा विश्रा हूँ, अब रुकना नहीं है, ठकना नहीं है, और विश्राम का तो सवाल पैदा ही नहीं होता, यहां की भाजपा सरकार को दस साल तक केंद्र की कॉंग्रेस सरकार ने हर काम में रूडेट काई, काम करने नहीं दिया, रुकावटे पैदा की, अभी 2014 में ही तो मत्रप्रदेश को डबल इंजीन की डबल ताकात मिली है, MP को जिस अंधेरे कुए में कॉंग्रेस ने धकेल दिया था, उस अंधेरे कुए से भाजपा MP को बहार निकाल पाई है, अब तेज विकास का समय आया है, सबके विकास का समय आया है, दलीत, पीडीत, शोशीत, वंचीत, पिछडे, आदिवासी, गरीब, नवजवान, किसान, हर किसी को, अब उसका हक मिलेगा, मेरे परिवार जनो, गरीब की बहुत बड़ी चिन्ता होती है, कि उसके पास अपना पक्का घर कब होगा, होती एक नहीं होता है, जिन्दगी के में जिसके पास कोई अता पता नहीं है, उसको एक पता चाहिए, उसे अपना एक घर चाहिए, वो अपने पक्के घर के लिए पाई पाई जोड़ने की कोशिश करता था पैसे बचाने की कोशिश करता था लेकिन कॉंग्रेस के राज में चारों तरफ ऐसा ब्रस्टा चार था कि गरीब के पक्के घर का सपना चकना चूर हो जाता था भाजपा सरकार ने देश के गरीब के सपने को पुरा करने के लिए दिन रात एक कर दिया है बीते दस बर्सों में चार करोड से अधीक गरीब परिवारों को हमने पक्का घर दिया है मैं जर आप से पूछना चाहता हूं मैंने क्या कहा कितने गरीब परिवारों को पक्के घर दिये हैं कितने कितने यह चार करोड बहुत बड़ा आंकड़ा होता है दुनिया के लोग जम मेरे से सुनते हैं न तो अच्रज हो जाता है चार करोड गर कई देशों की ते इतनी आबादी नहीं होती हैं इतने हमने गर बना दिये हैं और साथियों हम तो भक्ति में डुबे वह लोग हैं और इसलिए जब भव्य उस जब राम मंदिर बनाते हैं तो वो भी उसी भक्ती से और चार करोड wicked कि घर बनाते हैं वो भी उसी भक्तिसे बनाते हैं कि हम लोग तंद्र का है कि भव्यमंदिन नया संउस्षद भवन बनाते हैं तो हम 30,000 पंचयतों कि भवन भी उसी संवेदान की संसद्धा के साथ बनाते हैं और मुझे खुशी है कि भाजपा की डबल इंजिन सरकार होने के कारण MP उन रज्यों में से एक है जहां गरीबों के लिए लाखों घर बनाए गए यहां सतना में भी हजारों गरीब परिवारों को पक्का आवास मिला है कि एक लाख 32,000 देखिए हमारा गनेश जी कह रहा है और गनेश जी के मुझे जो निकलता था ना उसका बड़ा सामर्थ होता है और जिनको अभी अपना घर नहीं मिला है मैं आपको गारंटी देने आया हूं जिनको अभी घर नहीं मिला है यह मोदी की गारंटी है उनका घर भी बनेगा उनको भी घर मिलेगा आप साब लोग निश्चिंद रहिएगा मोदी ने आपके पक्के घर के लिए पहले ही पैसे का इंतजाम करके रखा है जैसे ही तीन दिसम्मर को यहां भाजपा सरकार लोटेगी पीम आवास योदना का काम और तेज कर दिया जाएगा हर गरिब परिवार को पक्का घर मिलेगा यह मोदी की गारंटी है गर मतलब जिरफ चार दिवारी नहीं जब मोदी घर देता है ना तो सारे सपनों को पूरा करने का आशियाना भी देता है कि 2018 में आपने एक सरकार चुनी लोग तंत्र है इस देश में जो सरकार आपने चुनी वो आपी की बनाई हुई सरकार थी और जिस तरह से यही रावण ने भगवान राम और भगवान लक्षमन के साथ चल किया उस तरह से आपके साथ भी चल हुआ कुछ बहुरूपियों ने चल कपट करके आपकी सरकार का अफरन किया आपकी सरकार चोरी की मतलब चोरी कर ली आपका लोग तंत्र चोरी कर लिया और उसे ब्रश्टा चार लोग में ले गए अब उसे वापिस कौन लाएगा अगर आप हनुमान नहीं बनेंगे आज के दिन में तो यहां से जो चल शुरू हुई आपकी धर्ती से जो चल शुरू हुई जिसकी वज़े से आप साड़े तीन साल और एक ऐसी सरकार को भुगत रहे हैं जिसे आपने चुना ही नहीं जो खरीद फरोज्टे बनी हैं रिश्वत खोरी से बनी अगर आप इस स्थिती को ठीक नहीं करेंगे तो कौन करेगा आज इस मौके पर अगर आप हनुमान जी की तने खड़े नहीं हो जाएंगे और आप अपने लिए ये लड़ाई नहीं लड़ेंगे तो कौन लड़ेगा देखिए ये जो असूल जो परमपराएं रामायन के समय से हमारे देश में चल रही हैं उनको आप सब अच्छी तरह से समझते हैं आप जानते होंगे कि महात्मा गांदी जी के जो असूल थे जिन पर आजादी की लड़ाई लड़ी गई वो भी यही असूल थे जब महात्मा गांदी जी को गोली लगी और वो जमीन पे गिर गए तो उनके मूँ से क्या लफ़ निकले हे राम हे राम हे राम क्योंकि महात्मा गांदी जी उन्ही असूलों पर जिये जिन पर श्री राम जी जिये थे अब आप सोचिए भगवान राम के पिता जी ने उनका बनवास कराया ठीक है वो बनवास में चले गए बनवास में चले गए लेकिन उनके प्रती जो जनता के दिल में शरद्धा थी वो कम हुई बताए कम हुई कि और भी बढ़ गई और भी बढ़ी ना क्यूं क्योंकि भगवान राम के चरित्र में जनता ने ये देखा कि इनके दिल में हमारे प्रती शरद्धा है तो जब भगवान राम का बनवास हुआ और वो जंगल भेजे गए तेरा वर्षों के लिए जंगल में रहे फिर भी जनता ने उन पे श्रद्धा रखी फिर भी जनता चाहती थी कि वही बने हमारे राजा फिर भी जनता ने इंतजार किया तेरा साल इंतजार किया जब तक वो वापस आए और जब वापस आए तो दिवाली पर इतनी खुशी मनाई कि आज तक हम उस खुशी को मनाते हैं और आज तक हम याद करते हैं कि किस तरह से जूट को सचाई ने पराजित किया किस तरह से छल को पराजित करके भगवान राम वापिस आए और भगवान राम गद्धी पे बैठे तो ये एक बहुत पुरानी परंपरा है हमारे देश की और जब हम राजनीती की बात करते हैं बहनों और भाईयों तो हमें हमेशा नेता में राजनीतिक दल में नेता के अबहार में ये जो असूल है ये ढूंडने चाहिए हमें समझना चाहिए कि जो हमारे हम जो राज कर रहे हैं उनके दिल में क्या है हमारे लिए क्योंकि देखिए जब गांदी जी ने अजादी की लड़ाई लड़ी और सिर्फ उनों ने नहीं लड़ी आपके पूरवजों अपना जो था वो दिया मैं 36 गड़ गई थी अभी कुछ दिनों पहले तो वहां मुझे पता चला कि वहां की महिलाओं ने अपने जेवर दिये थे आजादी की लड़ाई के लिए तो सब ने जो भी देशवासी है आज जो जिन्दा है उसके किसी न किसी पूरवज ने ये आजादी की लड़ाई लड़ी तो उनके प्रती प्रती भी जो हमारी श्रद्धा है वो यही बताती है कि हमें जो अपनी देश और प्रदेश की राजनीतिक परिस्थितियां है जो अपने जीवन की परिस्थितियां है उन्हें समझने की बहुत ज़रूरत है जब तक हम ठी इक जगे जाएगा नहीं अब आप देखिए कोरोना का कहर था आपके यहां से स्वास्त मंत्री थे थे कौन थे सिलावट जी थे कोरोना चल रहा था कोरोना के समय सिलावट जी कहां थे किसी को याद है बैंगलॉर के एक रिजोर्ट में थे क्या कर रहे थे सौदे बाजी कर रहे थे किस चीज की सौदे बाजी कर रहे थे आपकी सरकार की कर रहे थे की नहीं स्वास्तमंत्री थे उनकी जिम्मेदारी थी कुरोना चल रहा था तबाही मच रही थी हर जगे आप आक्सिजन के लिए तरस रहे हैं वो बैंगलॉर में बैठे सौदा कर रहे हैं उनकी जिम्मेदारी थी जब वो शुद के लिए युद्ध का जो अपने छेड़ा था कमलनात जी नारा की मिलावट रोखनी है सिलावट जी क्या कर रहे थे सरकार में मिलावट लाने की बात कर रहे थे तो अच्छा हुआ चले गए अच्छा हुआ चले गए क्योंकि ऐसे नेता जो आपके जन्मत को पैसों के पैसों और धन को इस्तमाल करके आपके जन्मत को बिगाड कर एक ऐसी सरकार ला सकते थे आपके प्रदेश में जो आपका नुकसान करे अच्छा है दूसरी पार्टी में चले गए और शायब अगर आप अपना वोट विवेक से देंगे तो और अच्छा होगा वो थोड़ा सा सबक भी सीख लेंगे थोड़े दिनों सत्ता से बाहर रहे हर नेता की सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है तबी तो सीखते हैं नेता